नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi news. Police भर्ती अपडेट, Haryana पुलिस में जल्द होगी इन पदों पर भर्ती, सीएम मनोहर लाल खट्टर ने दिए ये आदेश। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा है कि Haryana पुलिस में विशेषज्ञ चालकों यानी ड्राइवर की संख्या बढ़ाई जाएगी और Haryana डायल 112 कार्यक्रम के सुचारू व प्रभावी संचालन के लिए चालकों की तैनाती की जाएगी। मुख्यमंत्री ने पुलिस में पंद्रह ड्राइवरों को एसपीओ यानी विशेष पुलिस अधिकारी के रूप में भर्ती करने के निर्देश जारी किए हैं। इसके अलावा दो हज़ार एसपीओ यानी पूर्व सैनिक और अर्धसैनिक की भर्ती करने के भी निर्देश दिए हैं। सरकारी स्कूलों के विद्यार्थियों के लिए बड़ी खुशखबरी। Haryana के सरकारी स्कूल के छात्रों को पुस्तक वितरण का कार्य प्रारंभ कर दिया गया है। पाठ्यक्रम में बदलाव के चलते पुस्तक वितरण में जो समय लग रहा था, उसको देखते हुए विभाग की ओर से प्रकाशक को जल्द छपाई का कार्य पूरा करने के आदेश दिए गए थे। छपाई का कार्य पूरा होने के बाद अब सिरसा ज़िले से पुस्तक वितरण की शुरुआत कर दी गई है। इन गर्मी की छुट्टियों में पहली से लेकर आठवीं कक्षा तक के सभी बच्चों तक किताबें पहुँचा दी जाएँगी। प्रदेश के सरकारी स्कूलों में फ़िलहाल सोलह लाख से ज़्यादा छात्र हैं, जिन्हें ये किताबें बांटी जानी है। अब जुलाई में स्कूल खुलने के साथ ही सभी बच्चों के हाथों में किताबें होंगी और स्कूलों में पढ़ाई का कार्य सुचारू रूप से चल पाएगा। खेलो इंडिया गेम्स 2021 अपडेट्स। 5 जून को अंबाला में होगा आगाज़। देश भर से पहुँच रहे हैं खिलाड़ी। साढ़े सात सौ कमरे बुक कराए गए। Haryana के अंबाला ज़िले में 5 जून से खेलो इंडिया गेम्स 2021 का आगाज़ होने जा रहा है। उत्तर प्रदेश, गोवा, त्रिपुरा समेत अन्य राज्यों से खिलाड़ी अंबाला पहुँचने आरंभ हो गए हैं। पंजाब, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, बंगाल, महाराष्ट्र, एमपी सहित अन्य राज्यों से खिलाड़ी अंबाला पहुँचे। यहाँ खिलाड़ियों का ढोल की थाप के साथ खिलाड़ियों का स्वागत किया गया। प्रदेश में होने वाले इस खेल उत्सव में खिलाड़ी कुल पाँच सौ पैंतालीस स्वर्ण, पाँच सौ पैंतालीस रजत और सात सौ छिहत्तर कांस्य पदक के लिए अपना जौहर दिखाएँगे। चार जून को पंचकुला में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह इसकी ओपनिंग सेरेमनी में शामिल होंगे। इसका समापन तेरह जून को होगा। दिन प्रतिदिन भूसे के बढ़ते संकट से अब किसान परेशान नज़र आ रहे हैं। पशुपालन से जुड़े लोगों द्वारा भूसे के दाम बढ़ने की शिकायत केंद्र सरकार से भी की गई है। जानकारी के तौर पर बता दें कि Haryana सरकार ने बाहर के राज्यों में भूसा बेचने पर रोक लगा दी है, जिसको लेकर एक्सपर्ट का मानना है कि अब दूध के दाम दोगुना हो सकते हैं। इसी बीच केंद्रीय पशुपालन राज्य मंत्री संजीव बालियान ने कहा कि कई किसानों ने भूसे के दाम बढ़ने की शिकायत की है। वहीं दूध के दाम न बढ़ने से किसान अपने मवेशी बेचने को मजबूर हो रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक संजीव बालियान का कहना है कि केंद्र सरकार को भी हालात की गंभीरता का अंदाज़ा है। इधर किसान लगातार सरकार से दूध की कीमत बढ़ाने की मांग कर रहे हैं क्योंकि उन्हें मवेशियों के लिए चारा या तो बड़ी मुश्किल से मिल पा रहा है या फिर महँगे दामों पर खरीदने को मजबूर होना पड़ रहा है। भूसे का संकट कितना गंभीर है, इस बात का अंदाज़ा आप यूपी के दाम से लगा सकते हैं। यह बाज़ार में भूसा चौदह सौ से सोलह सौ रुपए प्रति क्विंटल मिल रहा है। वहीं दूसरी ओर Haryana सरकार की ओर से दूसरे राज्यों में भूसा बेचने पर रोक से आसपास के यूपी के जिलों में भूसा नहीं पहुँच पा रहा है। अब जल्द ही दूध के दाम बढ़ सकते हैं।
रेल यात्रियों के लिए जरूरी सूचना, Haryana और यूपी की कई ट्रेन 10 जून तक रद्द। Haryana और यूपी बिहार जाने वाली कई ट्रेनें कैंसिल कर दी गई हैं। ये सभी ट्रेनें आने वाली 10 जून तक रद्द रहने वाली है। उत्तर रेलवे अपने आधारभूत ढांचे को मजबूत बनाने के लिए इस समय कई स्थानों पर मेंटेनेंस व निर्माण कार्य यानी कंस्ट्रक्शन वर्क कर रहा है। इस वजह से इन रूट पर चलने वाली कई ट्रेनों को कैंसिल कर दिया गया है। इस वजह से आगामी कुछ दिनों के लिए जहाँ कई ट्रेनों को पूरी तरह से रद्द किया गया है, साथ ही ऐसी ट्रेनें हैं जिसको इस दौरान रूट बदलकर चलाया जाएगा। रेलवे ने जम्मू तवी दुर्ग एक्सप्रेस बारह हजार पाँच सौ पचास को अंबाला सहारनपुर, मेरठ सिटी, गाजियाबाद, शाहदरा, पुरानी दिल्ली, सफदरजंग, तुगलकाबाद, पलवल होकर चलाने का फैसला लिया है। वहीं सहरसा अमृतसर एक्सप्रेस यानी बारह हजार दो सौ तीन को मुरादाबाद, सहारनपुर, अंबाला के रास्ते चलाया जाएगा। वहीं अमृतसर कटिहार एक्सप्रेस आगामी दस जून तक निरस्त रहेगी। फाजिलका पुरानी दिल्ली एक्सप्रेस चौदह हजार पाँच सौ आठ अंबाला तक ही चलेगी, वह यहीं से शनिवार को वापसी कर जाएगी। ये ट्रेन अंबाला से पुरानी दिल्ली के बीच रद्द रहेगी। इसी तरह नई दिल्ली कुरुक्षेत्र ईएमयू विशेष जीरो चौवालीस उनचास, कुरुक्षेत्र पुरानी दिल्ली ईएमयू विशेष जीरो चौवालीस बावन व अमृतसर नई दिल्ली इंटरसिटी एक्सप्रेस बारह हजार चार सौ साठ व बारह हजार चार सौ उनसठ को एक दिन के लिए पूरी तरह से रद्द कर दिया गया है। रेलवे ने लोगों से अपील की है कि यात्रा करने से पहले ट्रेनों की स्थिति जरूर चेक कर लें, इसके बाद ही घर से निकलें। आठ जून से फिर बढ़ने वाली है आपकी ईएमआई, आरबीआई लेगा ये फैसला। एक बार फिर से आपकी ईएमआई की किस्त बढ़ने जा रही है, इसके संकेत आरबीआई ने दे दिए हैं। आरबीआई के इस फैसले का सीधा असर आम जनता की जेब पर पड़ने वाला है। आरबीआई का फैसला आम जनता को झटका देने वाला है। महंगाई आपके घर के सभी खिड़की दरवाजे खटखटाने जा रही है। पहले ही तमाम खाने पीने से लेकर हर जरूरत के सामान की कीमतें आसमान पर पहुंच चुकी हैं। सोमवार को आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति की बैठक होगी। इसके बाद पूरी संभावना है कि आठ जून को आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास एक बार फिर से ब्याज दरें यानी इंटरेस्ट रेट्स बढ़ाने की घोषणा कर दें। माना जा सकता है कि आठ जून को रेपो रेट में शून्य दशमलव दो पाँच फीसदी की बढ़ोतरी और की जा सकती है। इसका सीधा असर आम लोगों पर पड़ेगा। इससे लोन की ईएमआई में इजाफा होगा। देश के कई हिस्सों में मानसून सक्रिय है। अगले 24 घंटों में इन जगहों पर होने वाली है झमाझम बारिश। दक्षिण पश्चिमी मानसून पूर्वोत्तर भारत के कुछ हिस्सों में पहुंच गया है और अभी अभी नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा राज्यों में उसका आगमन है। अब लगभग 48 घंटों के भीतर बहुत जल्द पूरे पूर्वोत्तर भारत को कवर करने के लिए स्थितियां अनुकूल हो गई है। असम घाटी में दक्षिण पश्चिमी मानसून के आगमन के आसपास असम और मेघालय सहित पूर्वोत्तर भारत के कुछ हिस्सों में बाढ़ की बारिश के साथ भारी बारिश देखी जा सकती है। बात करें अगले चौबीस घंटों के दौरान की तो असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, उप हिमालय पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह और दक्षिण कर्नाटक में हल्की से लेकर मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। बाकी पूर्वोत्तर भारत, केरल, लक्षद्वीप, उत्तर पूर्वी बिहार और जम्मू कश्मीर के कुछ हिस्सों में हल्की से लेकर मध्यम बारिश संभव है। वहीं ओडिशा, आंध्र प्रदेश, उत्तरी आंतरिक कर्नाटक, तमिलनाडु और कोंकण और गोवा में हल्की बारिश संभव है। वहीं राजस्थान, दक्षिण पश्चिमी उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, विदर्भ के कुछ हिस्सों और दिल्ली एनसीआर और दक्षिण हरियाणा के अलग अलग हिस्सों में लू की स्थिति संभव है।
आधार कार्ड से अगर पैन को नहीं किया है लिंक तो एक जुलाई से देनी होगी पाँच सौ रुपए की पेनल्टी। पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने की आखिरी तारीख 31 मार्च 2023 है, लेकिन अब आपको आधार पैन कार्ड लिंक करने पर जुर्माना देना होगा। उनतीस मार्च 2022 को जारी नोटिफिकेशन में सीबीडीटी ने कहा था कि 31 मार्च 2022 के बाद आधार कार्ड और पैन कार्ड से लिंक करने के लिए पाँच सौ रुपए की पेनल्टी देनी होगी। ऐसे में अगर कोई व्यक्ति तीस जून दो हज़ार बाईस तक आधार कार्ड और पैन कार्ड लिंक नहीं करता है तो उसे पाँच सौ रुपए की जगह अधिक जुर्माना देना होगा। ऐसे करदाता को एक जुलाई या उसके बाद अपना पैन कार्ड से आधार कार्ड लिंक करने के लिए उन्हें पाँच सौ रुपए की जगह एक हजार रुपए का जुर्माना देना होगा। बता दें कि इकतीस मार्च 2023 तक अगर टैक्स पेयर्स आधार कार्ड और पैन कार्ड को लिंक नहीं कर पाते हैं तो उनका पैन कार्ड निष्क्रिय यानी खत्म कर दिया जाएगा। Haryana एनसीआर से लगते जिलों में झील बनाने की तैयारी, सीएम ने अधिकारियों को दिए निर्देश। Haryana सरकार दिल्ली के साथ लगते जिलों में 50 से 60 एकड़ क्षेत्र में झील बनाने की तैयारी में है। इसके लिए मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने भूजल अधिकारियों को संभावनाएँ तलाशने के निर्देश दिए हैं। बता दें कि गुरुवार को मुख्यमंत्री ने सभी जिलों के डीसी और मंडलों के आयुक्तों के साथ बैठक की, जहाँ उन्होंने कहा कि अधिकारी प्रदेश में चौवा वाले एरिया के लिए विशेष योजनाएँ बनाएँ ताकि किसानों की फसल खराब न हो और चौवा का पानी किसी अन्य कार्य में प्रयोग किया जा सके। Rohtak jobs update, Baba Mastnath institute Rohtak में निकली भर्ती, लास्ट डेट नजदीक। बाबा मस्तनाथ इंस्टीट्यूट रोहतक द्वारा विभिन्न टीचिंग व नॉन टीचिंग पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए इच्छुक हैं वह अपने आवेदन ऑफलाइन माध्यम से भेज सकते हैं। आपको बता दें कि यह भर्तियां कॉन्ट्रैक्ट आधार पर की जाएंगी। आवेदन करने की अंतिम तिथि की बात करें तो 22 जून 2022 तय की गई है। ऑफिस कम अकाउंट असिस्टेंट के उम्मीदवार स्नातक पास होने चाहिए तथा उसे क्लर्क के पद पर कार्य करने का पाँच साल का कार्य अनुभव होना चाहिए। वहीं office cum assistant cum computer operator की बात करें तो आवेदक स्नातक पास होना चाहिए तथा उसकी टाइपिंग स्पीड भी अच्छी होनी चाहिए। पीएन पद के लिए आवेदक दसवीं पास होने चाहिए। न्यूनतम आयु की बात करें तो 18 साल और अधिकतम आयु 42 साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। Haryana में 19 जून को होने वाली शहरी निकाय चुनाव के लिए जब सत्तारूढ़ भाजपा व जजपा का चुनावी गठबंधन टूटा था, तब हर किसी को लगने लगा था कि देर सबेर सत्ता के गठबंधन में भी ऐसी दरार पड़ सकती है जो शायद कभी भरी न जा सके। लेकिन राजनीति को यूं ही संभावना का खेल नहीं कहा जाता। राजनीति में कब क्या हो जाए कुछ भी पहले से संभव नहीं है। मौके की नजाकत राजनीति में एक दूसरे की जरूरत और माहौल को देखते हुए न केवल बड़े बड़े फैसले हो जाते हैं बल्कि फैसले पलट भी दिए जाते हैं। ऐसा ही भाजपा व जजपा के चुनावी गठबंधन के मामले में हुआ है। Haryana में भाजपा और जजपा के बीच पिछले ढाई साल से सत्ता का गठबंधन है। दोनों दल मिलकर बड़ौदा व ऐलनाबाद विधानसभा क्षेत्र के उपचुनाव भी लड़ चुके हैं। लेकिन पिछले सप्ताह भाजपा ने हिसार में हुई प्रदेश कार्यकारिणी व प्रांतीय चुनाव समिति की बैठक में जजपा के साथ चुनावी गठबंधन तोड़ने का ऐलान कर दिया। हालांकि जजपा को पहले इसका आभास था, लेकिन वह पहल अपनी तरफ से नहीं करना चाहती थी। भाजपा के अकेले चुनाव लड़ने के ऐलान के बाद न केवल जजपा ने भी अकेले ही ताल ठोक दी, बल्कि करीब दो दर्जन शहरी निकाय की सीटों पर अपने प्रत्याशी भी घोषित कर दिए। वहीं कांग्रेस द्वारा शहरी निकाय चुनाव सिंबल पर न लड़ने के एक फैसले ने भाजपा व जजपा को फिर से नजदीक ला दिया। अब चुनावी गठबंधन तोड़ने की गलती दोनों दल शायद ही कर सकेंगे। दोनों दलों को लगा कि कांग्रेस तो उन्हें लड़ाने के लिए मैदान में छोड़ गई और खुद रफू चक्कर हो गई। ऐसे में आपस में टकराव उचित नहीं है। बताया जाता है कि जब भाजपा ने शहरी निकाय चुनाव में जजपा से गठबंधन तोड़ा था, तब पार्टी के शीर्ष नेतृत्व में बैठे कुछ नेता इस फैसले से संतुष्ट नहीं थे। लेकिन अब उम्मीद की जा सकती है कि यह नया गठबंधन कांग्रेस के लिए मुश्किलें पैदा कर सकता है। Haryana में 22,600 पदों को भरने के लिए कर्मचारी चयन आयोग ने चुनाव आयोग से मांगी अनुमति। Haryana कर्मचारी चयन आयोग ने विभिन्न विभागों व बोर्ड निगमों में खाली पदों को भरने के लिए 22,600 पदों पर भर्ती शुरू करने का निर्णय लिया है। सरकार से इसकी मंजूरी मिल चुकी है। चूंकि Haryana में 18 नगर परिषद और 28 नगर पालिकाओं के चुनाव चल रहे हैं, ऐसे में भर्ती प्रक्रिया शुरू करने से पहले आयोग ने राज्य चुनाव आयोग से अनुमति मांगी है। राज्य चुनाव आयोग की ओर से अभी तक इस पर कोई फैसला नहीं लिया गया है। कर्मचारी चयन आयोग ने तृतीय व चतुर्थ श्रेणी के पदों पर भर्ती का निर्णय लिया है। इन दोनों ही कैटेगरी के पदों के लिए आयोग द्वारा सामान्य पात्रता परीक्षा का आयोजन भी किया जाना है। यह परीक्षा अगस्त में होगी, लेकिन भर्ती प्रक्रिया पहले ही शुरू कर दी जाएगी। Haryana कौशल रोजगार निगम के तहत करीब एक लाख पद भरे जाने हैं। उनतीस श्रेणियों में कच्चे कर्मचारियों की भर्ती होगी। अशिक्षित युवाओं से लेकर डिप्लोमा और डिग्री धारकों को नौकरी मिलेगी। इनके लिए पदनाम, कार्य और शैक्षणिक योग्यता तय कर दी। मानव संसाधन विभाग ने शुक्रवार को इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। मुख्य सचिव कार्यालय सख्ती से इनको निर्देश लागू करने को कहा है। बोर्ड निगमों की सिफारिशों पर होने वाली भर्ती के पहले पदनाम तय नहीं थे, इसलिए नियुक्तियों में दिक्कत थी। अधिसूचना में कहा गया है कि अगर तीनों स्तर की किसी भी भर्ती में कोई पदनाम शामिल नहीं हो पाया हो तो इसके लिए निगम के संज्ञान में जानकारी लाएं। सरकार का लक्ष्य है कि निगम के तहत एक लाख लोगों को रोजगार देना है। Haryana के महेंद्रगढ़ में स्थित Haryana केंद्रीय विश्वविद्यालय में सत्र 2022-23 में स्नातक स्तर पर उपलब्ध विभिन्न 11 पाठ्यक्रमों में दाखिले को लेकर विद्यार्थियों में होड़ लगी है। स्नातक और इंटीग्रेटेड के 11 पाठ्यक्रमों की कुल चार सौ तिरानवे सीटों पर दाखिले के लिए दो लाख बारह हजार सात सौ बाईस विद्यार्थियों ने आवेदन किया है। सबसे अधिक BTech computer science and engineering में साठ सीटों के लिए इकहत्तर हजार छह सौ चौबीस आवेदन आए हैं। औसतन हर सीट पर चार सौ इकतीस अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। शिक्षा मंत्रालय और विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी के निर्देशानुसार इस बार Haryana केंद्रीय विश्वविद्यालय संयुक्त विश्वविद्यालय प्रवेश परीक्षा यानी सीयूईटी 2022 के अंतर्गत स्नातक पाठ्यक्रमों में दाखिले कर रहा है। 31 मई को खत्म हुई आवेदन प्रक्रिया के बाद Haryana केंद्रीय विश्वविद्यालय में उपलब्ध 11 स्नातक व इंटीग्रेटेड पाठ्यक्रमों के लिए उपलब्ध कुल चार सौ तिरानवे सीटों के लिए दो लाख बारह हजार सात सौ बाईस उम्मीदवारों ने आवेदन किया है। परीक्षा तिथियों की घोषणा जल्द की जाएगी। वहीं दूसरी तरफ विश्वविद्यालय में उपलब्ध स्नातक और स्नातकोत्तर पाठ्यक्रमों के लिए आवेदन प्रक्रिया जारी है। यह प्रक्रिया भी सीयूईटी के माध्यम से ही की जा रही है। इसके लिए 18 जून तक आवेदन किए जा सकते हैं।
मौसम अपडेट, Haryana और दिल्ली में फिर बढ़ने लगी भीषण गर्मी, आईएमडी ने जारी किया अलर्ट। वर्तमान परिदृश्य में मैदानी राज्यों, खासकर पंजाब, राजस्थान, Haryana में एनसीआर, दिल्ली और उत्तर प्रदेश पर एक बार फिर से भीषण गर्मी और लू अपने तीखे तेवरों से आगाज करने लगी है। आसमान से फिर से आग बरसने लगी है, जिसकी वजह से लोगों को आफत भरी और झुलसाने वाली गर्मी से रूबरू होना पड़ रहा है। शुक्रवार को Haryana व एनसीआर में अधिकतम तापमान की बात करें तो बयालीस डिग्री से लेकर छियालीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस, वहीं न्यूनतम तापमान इक्कीस दशमलव आठ डिग्री से लेकर तीस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस के बीच दर्ज किया गया। आने वाले दिनों में तापमान दो से तीन डिग्री सेल्सियस तक बढ़ोतरी दर्ज होगी, जिसकी वजह से भारतीय मौसम विभाग ने संपूर्ण इलाकों पर येलो अलर्ट जारी किया हुआ है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi News. नमस्कार।